दोस्तों, विराट कोहली और Babar आजम ने पिछले कुछ दिनों में सोशल मीडिया पर तूफान ला दिया है, क्योंकि दो क्रिकेट सुपरस्टार जिन्हें अपने अपने देशों में बेहद पूजा जाता है, वह दोनों ट्विटर पर एक छोटी सी बातचीत में शामिल थे। सबसे पहले पाकिस्तान के कप्तान ने दुनिया को चौंका दिया जब उन्होंने 33 वर्षीय भारतीय बल्लेबाज को अपना समर्थन दिखाया। इस कठिन समय के दौरान उसे डटे रहने का आश्वासन दिया और उसे इस चरण से लड़ने की ताकत दी। उनका ट्वीट कुछ ही समय में वायरल हो गया और इसे तीन लाख से अधिक लाइक्स मिल चुके हैं। कोहली ने Babar आजम को उनके ट्वीट के लिए धन्यवाद दिया और बदले में पाकिस्तानी कप्तान को उनके करियर के लिए शुभकामनाएं भेजी। इसी बीच दिग्गज भारतीय ऑफ स्पिनर HARBHAJAN singh को यह देखकर खुशी हुई कि दोनों दिग्गजों ने प्रतिद्वंद्वी देशों के बीच राजनीतिक और सीमा तनाव के बीच दोनों देशों के देशवासियों के लिए एक मिसाल कायम की। भज्जी ने अपने करियर के कठिन समय में एक दूसरे का समर्थन करने की खेल भावना के लिए दोनों की सराहना की। भज्जी का ट्वीट कुछ ऐसा था, यह देखकर बहुत अच्छा लगा, एक चैंपियन से दूसरे चैंपियन तक, अच्छा किया। कोहली और बाबर के बीच बातचीत का स्क्रीनशॉट पोस्ट करते हुए हरभजन ने लिखा। इस बीच कोहली को एक और मौका मिलेगा जब वो रविवार को ओल्ड ट्रैफर्ड में तीसरे और श्रृंखला निर्णायक एक दिवसीय मैच में मैदान पर उतरेंगे। कोहली ने अब तक इंग्लैंड दौरे में पांच पारियों में सिर्फ उनसठ रन किए हैं। रविवार के वनडे के बाद उनके पास खेल से एक महीने की छुट्टी होगी, क्योंकि उन्होंने वेस्टइंडीज दौरे से आराम लिया है और उनके जिम्बाब्वे दौरे की संभावना नहीं है। तो आप लोगों को क्या लगता है दोस्तों इस खबर के बारे में? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव क्रिकेट वीडियोस ला सके। धन्यवाद।